कुरुक्षेत्र के ठसका मीराजी गाउ में 14 साल के किशन ने जहरीला पदार्द खाकर अपनी जीवन लिला समाप्त कर ली किशोर नवी कक्षा का छातर था बताया जा रहा है कि रविवार सुभा किशन ने जहरीला पदार्द खा लिया था उस समय माता पिता मजदूरी पर गए हुए थे माता पिता को फोन आता है कि उनके बेटे ने जहर खा लिया है जिसके बाद उसको इसलाइमाबाद अस्पताल ले कर जाते है अस्पताल में इलाज होने के बाद बच्चा ठीक होकर घर भी आ जाता है लेकिन अचानक से रात को तबित खराब होने से उसे फिर दोबारा अस्पताल ले जाता है जिसके बाद इलाज के दुरान उसकी मौत हो जाती है परिजनों का कहना है कि उनके बेटे की उम्र 14 साल की थी और वो नवी कक्षा में पढ़ता था माता-पिता मजदूरे का काम करते हैं रविवार के सुभा माता-पिता के काम पर जाने के बाद बच्चे ने जहरीला पदार्द खाकर अपनी जीवन डीला समाप्त करने की कोशिश की हमें फोन आया तो हम घर पर आकर देखते हैं और उसे तुरंथ इसलाइमाबाद अस्पताल लेकर जाते हैं वहाँ पर उसका उपचार किया जाता है और शाम को छुट्टी दे दी थी अचानक रात को तवित खराब हुई तो हम फिर से उसे अस्पताल लेकर गए जिसके बाद इलाज के दुरान सुभा उसकी मौत हो गई बच्चे का ये पता नहीं हमें पता नहीं लगा हम मजदूरी करने गए थे तो यहां पर पता नहीं गलती से दवाई खा लिया संड़े को तो पिर बच्चे फून किये हमें तो हम आए घर पर लगे के आए इसमाइलाबाद इसपरस अस्पताल में तो दिन में इलाज किया वो तो ठीक हो गया था साम को घर भेज दिया घर गए तो अचानक हमारे बच्चे का तबियत खराब हो गया फिर लेके आए रात सुवेरे दस कुबजे कहते हैं इधर कम इलाज हो रहा है तो बड़े अस्पताल में ले जाओ तो हम लोग फिर क्या किये अधर लेकर आए यहां तो साम लेकर आए तो क्या प्यादा रहा है डाक्टर तर अधर आए चुह अलग पता नहीं दवाई खाई लिया था इसे कुछ बता रहा था चौदा साल की नौमी में प्रसानी दिदना नहीं था प्रसानी दिदना नहीं था नहीं नहीं कि मारा नहीं था हम ने तक कभी अभी अपने बच्चों को कभी थपड़ भी नहीं दिखाया है किसी बच्चे को मेरे तीन लड़कियां है अभी बेटा एक भी नहीं रहा दो थे एक पहले पानी में डूपके मर गया था तो एक को कल को मौत हो गया शड़हाट के बजी आख किसने बताया था कितने टाइम बाद बताया था कि इसने जहर खा दिया था वही असफ़ताल में पता लगा जाके के मारे जहर खा लिया थासका मीरा जी में